हेलो फ्रेंड्स यहां पर मेरे पास है T3L Android का रिष्टीरियो और इस वीडियो में बताऊंगा आपको T3L Android का रिष्टीरियो में वीडियो पिक्चर इन पिक्चर मोड में किस टैप से क्या जाता है सबसे पहले बतादू आपको वीडियो पिक्चर इन पिक्चर मोड होता क्या है जब आप किसी भी इन विडियो प्लेयर से जो इसमें सिस्टम वीडियो प्लेयर दिया हुआ है उसमें जब आप वीडियो प्ले करते हो यहाँ पर जैसे कि मैंने वीडियो प्ले क्या हुआ है और आप चाते हो वीडियो के साथ साथ में कोई अधर एप को भी यूज़ करना तो आप जब डारेक्टली हॉम बटन को प्रेस करोगे यहाँ पर मैंने किया और यहां पर यह चोटी सी स्क्रे mucho आगई तो इस मोड को पिक्चर इन पिक्चर मोड का आता है कि यह पिक्चर इन वीडियो के नाम से है यहां पर आप दूसरा भी अप्लिकेशन को भी यूज़ कर सकते हो और इसको भी साथ साथ में यूज़ कर सकते हो इसको आप जूम भी कर सकते हो प्लस बटन पर क्लिक करके साइज भी बड़ी हो सकती इसकी आप साइज चोटा भी कर सकते हो जब आप लेपटोप कॉर्नर पर सना है इस पर क्लिक करोगे तो सेम फिर आप वीडियो और जब आप एगेन होम बटन को प्रेस करोगे तो तो सेम फिर पिक्चर इन पिक्चर मोड में चले जाओगे अब बात करते हैं इसकी सेटिंग कहां पर है तो इसको मैं पहले close कर लेता हूँ then आपको car setting में जाना है setting then car setting then यहाँ पर extra setting के अंदर सबसे last option extra setting और यहाँ पर password टाइप करना है 1, 2, 3, 4, 5, 6 then ok और यहाँ पर option आएगा flood video यह flood video और इसको आप भी open था तो यह option काम कर रहा था वीडियो picture in picture mode में था मैंने close up कर दिया तो अब मैं जब video play करूँगा video player से और जब मैं यहाँ पर home button को click करूँगा यह option नहीं आएगी picture in picture mode आप यहाँ पर देख सकते हो कोई भी screen में video छोटी सी screen में नहीं चल रही है और जब आप फिर से setting से उसको open कर दोगे flood video को मैं यहाँ पर open कर रहा हूँ और आप जब video play करोगे यहाँ पर यह जब video play हो चुकी है देन आप जब home button क्लिक करोगे तो यहाँ पर picture in picture mode में आ जाएगी वीडियो तो आप इस टाइप से T3L Android का रिस्टीरियो में वीडियो को picture in picture mode में देख सकते हो थेंक यू